नमस्कार घरेली उप्चार में आपका स्वागत है मित्रों आज हम इस वीडियो में ऐसा उपाय दे रहा हूं बीना खर्च के बीना तंत्र मंत्र के बीना तोटका के आप अपना खुसहाल जिन्दगी बना सकते हैं और अपने गरहों को काफी मजबूत कर सकते हैं और जब गरह मजबूत होंगे तो घर में किसी प्रकार की परसानी नहीं आएगी तो मित्रों यह एक अद्भूत उपाय दे रहा हूं मात्र आपको केवल अपना आदत को बदलनी हो अगर आदत को बदल देते हैं तो सब कुछ उपलवध आपके लिए होगा तो चलें ध्यान से आप सुनें अगर आप मंदीर या समसान घाट या होस्पीटल जाते हैं तो वहाँ पर एक रुपे का सीका जरूर फ्येक कर आएं और इस आदत को बनावें आपके काम आने वाली रुकावड को दूर करने में सहाइक सीद्ध होगी अगर आप रात को जल्दी सुने की आदत बना लेते हैं यह आदत आपके चंद्रगरह के अच्छे फल देने को मजबूर करेगी और सुबह जल्दी उठने से आपको सुक्रगरह अच्छे फल देते रहेंगे अगर आप रसोई घर में खाना खाते हैं तो आपके राहु गरह के बुरे प्रभाव से मचे रहेंगे फटे पुराने और मैले कपड़े पहनने की आदत को बदल दें सुक्रगरह बुरे प्रभाव देते रहेंगे और साथियों पसु पक्षियों का सेवा करें सेवा करने का आदत डालें इससे राहु गरह कभी आपको पीडित नहीं करेंगे अगर आप प्रति दिन कोई ऐसा काम करते हैं जो आपके नोकर के लिए होता है जैसे कुर्षी, टेबल, गारी इतियाद को अपने हां से सफाई करें परें तो सनीगरह आपके अच्छे फल देते हैं उनका बुरा प्रभाव कभी नहीं होगा मित्रों यह ऐसा उपाय है केवल आप अपने आदत को बदलें और खुसहाल जिंदगी बनान यह किस्मत को चमकाने वाला उपाय है आप इसे चुके नहीं तो मित्रों अगर आप प्रत दिन कौवे को रोटी खिलाने का आदत डाल देते हैं तो आप सनीगरह के बुरे परभाव से हमेशा मचे रहें अपने जूठे बरतन अगर आप खुद धो सकते हैं यह अच्छी आदत आपके चंद्रगरह को और सनी को आपके अनकूल फल देने को मजबूर कर देता है पिता और पिता के समान आदमी की सेवा करने की आदत डालें आपके सूर्जगरह हमेशा आपके अच्छे फल देने को मजबूर हो जाएगा मंदिर जाने की आदत डालें और हो सके तो मंदिर की जारू से साफ सुफाई कर रहें फीर देखें आपको गुरू गरह के अच्छे फल देखने को मिलेगा और घर में धन की आगमन तेजी से बढ़ेगी जब कोई घर पर आये तो उसको आते ही पानी पिलाएं इस आदत से आपको गुरू गरह का अच्छा फल मिलना सुरू हो जाएगा हर इस्तिरी का आदर करने की आदत डालें फीर देखें कभी भी सुक्र गरह के बुरे परभाव नहीं हो मा और मा के समान और रातों और विद्वा औरतों की सेवा समान करने की आदत डालें चंदर गरह का अच्छा फल मिलता है बड़े भाई की सेवा समान करें उनके साथ अच्छा सम्बंद रखें ऐसा करने से मंगल गरह का कभी बुरा परभाव नहीं पड़ता है अगर आप अपनी बुआ, बहन, साली और छोटी कन्या की सेवा समान करते हैं और अच्छा सम्बंद रखते हैं तो आपका बुद्ध गरह आप के अनकुल होनें तो मित्रों यह बीना खर्च, बीना तंत, बीना मंत के आप अपने जीवन में सभी प्रकार का खुशाहालियां ला सकते हैं मात्र आपको आदत को बदलनी होगी अगर अपने आदत को बदल डालते हैं तो आपकी सारी परसानियां दूर हो जाएगी और आप अपना खुशाहाल जिन्दगी को बना सकते हैं तो मित्रों इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजे इजाज़त नमस्कार